Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो मैं आपके सामने Unboxing करूंगा, क्या किस चीज के बॉक्स को ओपन करूंगा। मैं करूंगा जो सैंपल पेपर का सीईटी का जो सेट है, पांच सेट जो हमारे पेरेंट्स ने बच्चों के लिए बुक किए हैं हमारे प्लेटफॉर्म से, उसको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आपके पास वो इस तरह के एनवेलोप में एक रजिस्ट्री के थ्रू, कुरियर के थ्रू आपके पास पहुंचेगा, जिस जिस पेरेंट्स ने हमें एड्रेस दे रखे हैं, क्योंकि लगभग हमारे हंड्रेड के आसपास हमारे पूरे सैंपल पेपर बुक हो चुके हैं। तो वो जिन्होंने हमें एड्रेस दे रखा है तो उनके घर पे क्या-क्या पहुंचेगा और किस तरह से उन सैंपल पेपर को अटेम्प्ट करना है, ये उस तरह से भी चीजें हैं भाई। तो सारी चीजें मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा, तो आपको देख लेना। देखिए जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने एक सेट निकलेंगे इस तरह के पूरे, क्या-क्या उसमें, उसमें क्या-क्या चीज निकलेगी, तो मैं साथ में यहाँ पे एक्सप्लेन भी करता चलूंगा क्या-क्या चीज उसमें निकलेगी। ठीक है भाई। तो देखो, एक तो देखो आपके पास ऐसे ये लिखा है इस तरह का additional directorate general army school, मतलब, और इस पे लिखा है क्वेश्चन बुकलेट नंबर वन, मतलब क्वेश्चन बुकलेट नंबर वन का मतलब हो गया पहला सेट। ऐसे क्वेश्चन बुकलेट नंबर दो, ऐसे क्वेश्चन बुकलेट नंबर दो, और उस पे एक इस तरह की सील लगी होगी, बंद होगा, सील पैक पेपर होगा, और इसके जो पेजों की संख्या है लगभग तीस के आसपास पेज है, मतलब दोनों तरह के मिला के। ठीक, इसमें दो सौ क्वेश्चंस होंगे जो बिल्कुल एकदम पैटर्न होता है, सेम पैटर्न रहेगा। तो ऐसे पांच तो उसमें सेट निकलेंगे, पांच तो सैंपल पेपर निकलेंगे। अब पेरेंट्स क्या करेंगे, इन सेट्स को सबको, सब, सब पेरेंट्स को ये करना है, एक तो इनको बच्चों से दूर रखना, सबसे पहले इन सेट को बच्चों से दूर रखना। पता चला आपने सेट भी खोल लिए, बच्चे भी लेके वहीं बैठ गए, सब कुछ बैठे, बच्चों को, बच्चे को कह देना एक बात कि भाई तुम अपनी पढ़ाई में लग जाओ, बस। बच्चे से सीधा सीधा पेरेंट्स को ये बोलना है कि बेटा तुम्हें तो इसके आसपास भी नहीं आना, इन सैंपल पेपर्स के आसपास कब आना है, जब मैं तुम्हें ये पेपर दूंगा तब तुम्हें दिखाना है कि तुम्हें इनसे कितना लगाव है, तुम्हें इनसे कितने, कितना दम दिखाने वाले हो। एक बात तो ये हो गई। दूसरा, साथ में क्या मिलेगी, साथ में मिलेगी इनके साथ आपको आ, ये इस तरह की एक ओ एम आर सीट, मतलब हर सैंपल पेपर के साथ ओ एम आर सीट है ये पूरी, ठीक है, ये ओ एम आर सीट मिलेगी और ऐसी पांच O M R sheet पर सैंपल पेपर एक ओ एम आर सीट, तो ऐसी पांच सीट मिलेगी। साथ में एक मॉडल, मॉडल ओ एम आर sheet भी मिल जाएगी जो RMS में एग्जैक्ट आएगी, बिल्कुल एक मॉडल ओ एम आर शीट है, क्योंकि एग्जैक्ट शीट तो अवेलेबल नहीं है, उस पर स्टैंप वगैरह लगी, लेकिन एक इस तरह की मॉडल शीट भी मिल जाएगी कि किस तरह से अटेंडेंस वगैरह भरनी है, एक इस तरह की भी शीट भी हमने ऐड कर दी है, सो that आपको पता चले कि अटेंडेंस क्या क्या भरनी है, वो बच्चा भर लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। साथ में हर एक सैंपल पेपर की एक आंसर की मिलेगी, जिसमें ऐसे बिल्कुल सीधा लिखा हुआ है कि पहले का बी, दूसरे का सी, तीसरे का डी, इस तरह से पूरे आंसर्स लिखे रहेंगे, ठीक है। एक इस तरह का आपको चीजें मिलेगी। साथ में मैं आपको बता दूं और क्या मिलेगा, और मिलेगा आपको आ, हाँ ये मिलेगा आपको, और मिलेगा आपको क्यूआर कोड, ठीक है भाई, क्यूआर कोड मिलेगा। क्यूआर कोड जब मैं बोलता हूं तो उसका स्कैनर, स्कैनर रहेगा पूरा। देखो ये, ये, ये क्यूआर कोड हो गया पूरा, ठीक है। मतलब जब भी पेरेंट इस, इस क्यूआर कोड को स्कैन करेगा तो लिखा मैथ का वीडियो सॉल्यूशन, आपने इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लिया, आपके सामने मैथ का सॉल्यूशन खुल के आ जाएगा। रीजनिंग के वाले को रीजनिंग का सॉल्यूशन, इंग्लिश वाले इंग्लिश का सॉल्यूशन, जीके वाले जीके, जो भी आप इसमें रहेंगे तो वो सॉल्यूशन खुल के आ जाएगा। कि मान के चलो किसी पेरेंट्स को कोई क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है, बच्चे को उसमें डाउट है, तो इसमें डिटेल सॉल्यूशन रहेंगे इन क्यूआर स्कैनर में, ठीक है, इन क्यूआर स्कैनर में ये सारी चीजें रहेंगी। तो आपके सामने जैसे, अब मैं थोड़ा और प्रोसेस बताऊंगा, डिटेलिंग करूंगा, करूंगा भाई मैं इसकी, क्योंकि पेरेंट्स हैं सीधे नादान और बच्चे आजकल हो गए पेरेंट्स से बिल्कुल एडवांस, ठीक है। किस मामले में? नकल करने के मामले में, क्योंकि हमारी एकेडमी में पढ़ रहे हैं टीचर चार चार पाँच पाँच छह छह टीचर के सामने उनको बख्शीश नहीं मिल रही है, तो वो तो पेरेंट तो एक ही है, उसको तो क्या बख्शीश मिलेगी। लेकिन फिर खैर मैं आपको अलर्ट कर दूंगा, कोई मौका नहीं आपको मैं, बच्चों को मिलेगा कि किस तरह से उसको करना है। देखिए होगा ये कि जैसे ही आपके पास ये पांच सेट आए, सबसे पहले इन पांच सेट को सबसे पहले तो इनको लोक में ले जाओ आराम से, एक बंद कमरे में, बच्चे को कोई कोई भनक भी नहीं देनी इनकी, ठीक है। और फिर बच्चे से कह देना कि जैसे एक दिसंबर से हमारे यहाँ से डिस्पैच होने शुरू हो जाएंगे, मैं बता दूं आपको, एक दिसंबर से ये पेपर डिस्पैच होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है भाई। क्या होगा, एक दिसंबर से ये डिस्पैच होने शुरू होंगे, ठीक है, एक दिसंबर से डिस्पैच होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, एक दिसंबर से डिस्पैच होंगे, तो मतलब वही दो तीन दिसंबर तक आपके पास आ जाएंगे, दो तीन दिसंबर तक आपके पास आ जाएंगे। जैसे ही आपके पास बच्चों ये आ गए, पेरेंट्स आ गए आपके पास, तो आपको क्या करना है कि लेट सपोज आपने डेट फिक्स कर दी, जितने भी हमारे पेरेंट्स है पांच दिसंबर तक सबके पास ये पेपर आ चले जाएंगे, पांच दिसंबर तक सबके पास पहुंच जाएंगे, दो दिन लगते हैं कुरियर जाने में, कहीं भी भेजो भारत में। तो आप एक तारीख रख दो बच्चों को कि भाई पांच दिसंबर को तेरा पहला मॉक टेस्ट होगा, पांच दिसंबर को पहला मॉक टेस्ट होगा। कौन से वाला? ये वाला। अब तक बहुत दे लिए मॉक टेस्ट वो फर्जी टाइप के, उनसे कुछ नहीं है, उनमें तो दो सौ चालीस चालीस मार रहे होंगे, मुझे पता, डेढ़ एक सौ सत्तर सत्तर नंबर आ रहे होंगे। और इसको बच्चे को ये बोलना कि बेटा तेरा असली mock test, real mock test पांच दिसंबर को होगा, ठीक है, पांच दिसंबर को होगा, वर्ल्ड सोइल डे, विश्व मिट्टी दिवस, ठीक है, पांच दिसंबर को होगा। अब जैसे ही आपने कह दिया पांच दिसंबर को होगा, अब जैसे उसकी एक टाइम फिक्स कर देना कि बेटा तुम्हारा मॉक टेस्ट होगा सुबह दस से लेके साढ़े बारह बजे तक, ठीक। कहां पे होगा? एक घर पे एक ऐसी जगह, या तो बिल्कुल उसे धूप में बैठा दो, ठीक है, टेबल चेयर दे के बिल्कुल मैदान में, बिल्कुल एकदम, या उसको ऐसे कमरे में जिसमें कुछ भी नहीं होना चाहिए, उसके हाथ में एक पेन हो, उसके हाथ में एक पेन हो और पानी की बोतल हो पास, क्योंकि बीच बीच में पानी भी लेने भागेगा, पानी की बोतल, और बोल देना पहले कि तुझे वॉशरूम वगैरह जाना है तो पहले ही चले जा, क्योंकि बीच में फिर वो पेट में भी कहे मुझे मुझे वॉशरूम आ रही है, वॉशरूम आ रहा है, इस तरह से उसको वहां भी भेज देना, ठीक है। तो बस ये सारी चीजें करने के बाद, बैठाने के बाद जैसे ही दस बजे अपने घड़ी में टाइम सेट कर लेना और दस बजते ही उसको पेपर दे देना। दस बजते ही पेपर दे देते ही उसको कह देना भाई सील ओपन करो अपनी इस पेपर की और स्टार्ट कर दो। साढ़े बारह जैसे ही बजे तुरंत छीन लो, कोई डाउट नहीं, कुछ नहीं, तुरंत ले लेना, कोई इसकी एक बात भी नहीं सुननी। और साथ में परीक्षा के दौरान क्या क्या सावधानियां पेरेंट्स बदलेंगे, क्या क्या बरतनी है। वो अगर कहता है कि क्वेश्चन गलत है तो आपको बोलना है कि गलत क्वेश्चन पे तुम्हें नंबर मिल जाएगा, तुम घबराओ मत। वो कहता है कि क्वेश्चन मुश्किल है तो आपको बोलना है कोई दिक्कत नहीं है, कट ऑफ कम पे लग जाएगी, मुश्किल है तो, ठीक है। वो बोलता है कि नहीं नहीं नहीं, मेरे से गोले गलत भरे गए, मैं वैसे तो सही कर दिया था मैंने, लेकिन गोले गलत भरे गए, तो उसको बोलना कोई बात नहीं, वो अपने आप छोड़ दो, हम अपने आप चेक कर लेंगे। तो तुम्हें उसकी पेरेंट्स उसकी किसी भी बात पे, किसी भी बात पे कोई मतलब नहीं रखना। और जैसे ही बच्चा पेपर ले लेता है, लेने के बाद जो हमारी आंसर की है उसमें जो जो आंसर लिखे हैं, इस तरह की जो हमारी आंसर की आपको मिलेगी, उसमें जो आंसर लिखे हैं पहले का ए दूसरे का बी, उससे उसकी ओएमआर सीट को मैच करना, और मैच करने के बाद फिर लिखना। सबसे पहले जब आप कॉपी चेक करेंगे, सबसे पहले देखना कि इंग्लिश में साढ़े सत्रह नंबर बैठ रहे हैं कि नहीं, साढ़े सत्रह। अगर इंग्लिश में बैठ रहे हैं साढ़े सत्रह तो आगे कॉपी चेक करना, नहीं तो वहीं खेल खत्म हो गया, ठीक है, वो पहले ही फेल हो चुका है। जब इंग्लिश में साढ़े सत्रह बैठ गए, फिर क्या करना, मैथ के नंबर पचास में से टोटल बताना, इंग्लिश रीजनिंग के पचास में से बताना, जीके के पचास में से बताना, और एक टोटल स्कोर करना। और टोटल स्कोर करने के बाद फिर देखना कि कितना स्कोर बनना है। फिर उसको पाँच दिसंबर के बाद उसकी कमियां देखना, बच्चे से पूछना, खुद एनालिसिस करना, जो भी आपको, जो भी आपने स्ट्रेटेजी अपनाई है वो सारी करना। और फिर एक तारीख देना आठ दिसंबर, और उससे बोलना कि रिवीजन करो। आठ दिसंबर में फिर एक पेपर, दस दिसंबर में एक पेपर, ग्यारह में एक पेपर, बारह तेरह तक इनको निपटा देना। तीन चार दिन बच्चे के लिए रिवीजन के लिए रह जाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल मैंने आपको दिखा दिया सारी चीज़ें, बस अब आपको गियर अप करना है। और मैं आपको बता दूं भाई पेरेंट्स, ये बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूं, जिस बच्चे के इन सैंपल पेपर में 110 प्लस नंबर आ रहे हैं वो बच्चा सेलेक्ट हो रहा है। पर ऑनेस्टी, ऑनेस्टी, जो मैंने तरीका बताया वो आपको फॉलो करना पड़ेगा। पता चला आपने 110, आपकी जरा सा ध्यान उठा, आप अपने मोबाइल में लगे और बच्चा बस फिर दूसरे रास्ते पर निकल जाता है। तो आपको ढाई घंटे बिल्कुल मुस्तैद होके उसको देखना है कि वो नकल किसी भी हालत में ना करें। और मेरा, मेरा ऐसा विश्वास है कि बहुत सारे पेरेंट्स ऐसा होगा कि उनको असलियत सामने आएगी, वो कहेंगे कि वहाँ पे तो कुछ और आ रहे थे, यहाँ पे क्या हुआ। ठीक है, तो चलिए अभी हम, हम पेरेंट्स के रिव्यूज़ भी लेके आते रहेंगे कि क्या-क्या दिक्कत है। कोई भी दिक्कत होगी जो हमारे जहाँ जहाँ पेरेंट्स ने बुक किए हैं वहाँ से जो हमारा हेल्पलाइन नंबर है वहाँ पे अपने एक्सपीरियंस भी आप शेयर करते रहेंगे। अभी हम इस प्रोसेस को पूरा आगे रखेंगे। Nine five two double eight two seven one two one, ठीक है। अपने एक्सपीरियंस को भी यहाँ पे आपको शेयर करना है कि किस तरह का एक्सपीरियंस रहा, बच्चा कहाँ फंसा, सब चीजें। और हो सकता है थोड़ी सी एक छोटी सी क्लिप भी बना के डाल लेंगे बच्चे की, वो हम बात भी करेंगे, पेरेंट्स से बात चलती रहेगी हमारी कि क्या एक्सपीरियंस, हम हमारी टीम आपको कॉल करके भी चेक कराएगी कि क्या क्या कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस। लेकिन आपको भी अलर्ट रहना है। तो भाई तैयार हो जाइए इस, इस मुकाबले के लिए, इस तरह के Unboxing के लिए, इस तरह के मतलब जो सैंपल पेपर आपके घर आ रहे हैं उनसे बच्चे को अटेम्प्ट करवाने के लिए। अब मुझे देखना यही है कि आपका फाइनली क्या स्कोर बनता है, और इतना मैं जरूर कह रहा हूं कि आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है एग्जाम में इन सैंपल पेपर से। Thank you students, thank you parents.